नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे डीएवीवी स्टूडेंट जो ATKT है, जिनके, जिनको ATKT आई हुई है, या फिर वो, उनको बैक आई हुई है, या फिर वो एक्स स्टूडेंट है, मतलब उन्होंने 2018 में ही पास कर लिया था, तो उनके लिए और उनको बैक है तो उनके लिए क्या अपडेट है डीएवीवी ने निकाला है। साथ ही साथ हम इसमें PRIVATE STUDENTS को भी कवर कर लेंगे कि PRIVATE STUDENTS के लिए अगर आप PRIVATE STUDENTS हैं, चाहे आप अंडर ग्रेजुएशन के फर्स्ट ईयर में, सेकंड ईयर में हो, थर्ड ईयर में हो, या पोस्ट ग्रेजुएशन के फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर में हो, आपके लिए क्या नोटिफिकेशन है। तो PRIVATE STUDENTS और ATKT BACK student, इन दोनों स्टूडेंट के बहुत डाउट आ रहे थे, तो इन दोनों टॉपिक्स को मैंने इसमें ही कवर कर दिया। इन दोनों जो इनके लिए गाइडलाइंस है, जो इनके लिए इंस्ट्रक्शंस है ATKT और किसके लिए, PRIVATE STUDENTS के लिए, ये दोनों बातें इस वीडियो में अपन करेंगे, ठीक है। और साथ ही साथ एक मैं आपको समरी भी दे दूंगा, ठीक है, एक पांच स्लाइड मैंने बनाई है कि आपको लास्ट में एक जो फिफ्थ, फिफ्थ स्लाइड है उसमें आपको समरी दे दूंगा कि पूरी जो चीज़ें मैंने समझाई वो पूरा एक पेज में आपको इसमें मिल जाएगा कि क्या-क्या बातें हुई हैं। तो सी-, सी-, सीधे अपन वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले अपन बात कर लेते हैं जो PRIVATE STUDENTS हैं उनके लिए क्या है। तो देखिए, अगर आप PRIVATE STUDENTS हैं, ठीक है, और आपके लिए एक 26 अगस्त को गाइडलाइन आई थी, वो गाइडलाइन थी उस पर थोड़ा सा ध्यान दे देते हैं। तो लिखा हुआ था उसमें कि ये पह-, पहला पैराग्राफ तो कोई काम का नहीं है, दूसरे पैराग्राफ को देखिए। दूसरे पैराग्राफ में लिखा था उपरोक्त आदेश में परिपालन में स्नातक प्रथम द्वितीय वर्ष स्नातकोत्तर द्वितीय सेमेस्टर के स्वाध्यायी परीक्षार्थी PRIVATE STUDENTS, मतलब किनकी बात करिए, UG first year second year, और अगर हम बात करें पीजी की तो पीजी सेकंड सेमेस्टर स्टूडेंट्स की, मतलब एक तरीके से non final year PRIVATE STUDENTS, ठीक है, non final year PRIVATE STUDENTS अगर आप हैं उनके लिए क्या लिखा है कि उनका असाइनमेंट प्राप्त करने व मूल्यांकन कराकर प्राप्तांक ऑनलाइन विश्वविद्यालय भिजवाने की निम्नलिखित समय सारिणी घोषित की जाती है। मतलब अगर आप PRIVATE STUDENTS हैं, ठीक है, और नॉन final year हैं, ठीक है, मतलब आप, अ, PRIVATE STUDENTS हैं, under graduation first year second year और पोस्ट ग्रेजुएशन में सेकंड सेमेस्टर के स्टूडेंट हैं, तो ये आपके लिए बातें लिखी हुई हैं कि आपकी जो एग्जाम होगी, मतलब ना आपकी जो एग्जाम होगी वो असाइनमेंट बेस्ड एग्जाम होगी, ठीक है, ठीक है। और उसमें क्या-क्या बातें लिखी हुई है, जैसे पहला क्रमांक में लिखा हुआ है अग्रश्रेणी केंद्र के संबंधित विषय के शिक्षक द्वारा असाइनमेंट के लिए समस्त प्रश्न पत्र का चयन कर अपने अपने महाविद्यालय के पोर्टल पर अपलोड करना एवं साथ ही परीक्षार्थियों को स्मार्टफोन ईमेल पर सूचित करने की अंतिम तिथि। मतलब क्या बातें हुई कि आप अगर, अ, PRIVATE STUDENTS है और नॉन final year है, मतलब यूजी फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर के स्टूडेंट है, पोस्ट ग्रेजुएशन में सेकंड सेमेस्टर के स्टूडेंट है, तो आपकी जो एग्जाम है वो 3 तारीख से लेकर 9 तारीख के बीच में होगी, असाइनमेंट बेस्ड एग्जाम होगी, ठीक है। मतलब आपको असाइनमेंट दे दिया जाएगा और वो असाइनमेंट कहाँ से मिलेगा आपको, तो यहाँ साफ-साफ लिखा हुआ है कि अपने अपने महाविद्यालय के पोर्टल पर अपलोड, अ, करना है। जो भी महाविद्यालय का मतलब क्या, देखो विश्वविद्यालय क्या है डीएवीवी, और महाविद्यालय मतलब जो उसके अंडर कॉलेजेस आते हैं, जैसे चमेली देवी कॉलेज हो गया, ठीक है, ऐसे जितने भी कॉलेजेस डीएवीवी के अंडर आते हैं उनको अपन महाविद्यालय बोलते हैं। तो जहाँ पे भी, मतलब आप PRIVATE STUDENT है ना, आपने जहाँ से भी जिस कॉलेज से PRIVATE का फॉर्म भरा होगा आप उस कॉलेज की वेबसाइट पर जाइए, मतलब ये तीन तारीख को वेब, तीन तारीख को, तीन सितंबर को उसकी वेबसाइट पर जाइएगा, आपको एक बटन मिल जाएगा, ठीक है, वहाँ से आप अपना असाइनमेंट डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। और वो असाइनमेंट आपको पाँच दिन के अंदर, मतलब नौ तारीख से पहले पहले जमा करना है। अब जमा कहाँ करना है उसके लिए सेकंड पॉइंट दिया हुआ है। ये चीज़ आपको समझ में आई कि अगर आप non final year private, private student हैं तो आपको असाइनमेंट कहाँ से मिलेगा, आपके महाविद्यालय, मतलब आपके जो जहाँ पे आपने फॉर्म भरा था ना, जिस कॉलेज से आपने फॉर्म भरा था, वो उसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर ही आपको असाइनमेंट मिलेगा, ठीक है। एक बार आप, एक बार आप क्या करिए, ग्यारह बजे के बाद अपने जो पर्टिकुलर जिस भी आपने फॉर्म डाला है जिस भी कॉलेज पे, वहाँ पर एक बार फ़ोन लगा के पूछ लीजिए कि सर क्या क्या है। बाकी जितना मैं, जितना मेरे से हो सकता है मैं उतना आपको बता देता हूँ। फिर सेकंड पॉइंट पर आते हैं। सेकंड पॉइंट में लिखा हुआ है परीक्षार्थी द्वारा असाइनमेंट लिखकर उसी महाविद्यालय अग्रश्रेणी केंद्र जहां पर PRIVATE परीक्षार्थियों ने फॉर्म जमा किया हो या किसी भी उत्तर पुस्तिका संग्रहण केंद्र में जमा करने की अंतिम तिथि। मतलब असाइनमेंट तो आपने ले लिया, ठीक है, तीन तारीख को आपने असाइनमेंट डाउनलोड कर दिया अपने जहाँ पे आपने फॉर्म डाला था या जिस कॉलेज में आप, जिस कॉलेज से आप PRIVATE, PRIVATE का फॉर्म डाला है वहाँ से तो आपने तीन तारीख को असाइनमेंट डाउनलोड कर लिया। अब उसको जमा कहाँ करना है, तो जमा करने के लिए इन्होंने बोला है कि या तो आप उस पर्टिकुलर जो आपका जहाँ से आपने फॉर्म डाला था, ये लिखा ना जहाँ पर PRIVATE परीक्षार्थियों ने फॉर्म जमा किया हो, तो जाकर जिस कॉलेज से आपने फॉर्म डाला वहीं पर जाकर जमा कर दीजिए, या फिर जो उत्तर पुस्तिका संग्रहण केंद्र है वहाँ पर जमा कर दीजिए। अब ये उत्तर पुस्तिका संग्रहण केंद्र क्या है, मतलब कहाँ कहाँ पे, तो इसके लिए आप क्या करिए, मैंने एक वीडियो बना के रखी हुई है, ठीक है। आप सिंपली क्या करिएगा, आप Shobhit Pal, अच्छा एक और चीज़ मैं बता दूं कि जैसे आप अगर ATKT PRIVATE STUDENT नहीं हैं तो आप क्या करिए, अभी क्या करिए, अगर ATKT PRIVATE STUDENT नहीं है तो आप ये जो पांच वीडियोस हैं, ठीक है, आप यूट्यूब पर सर्च करिए Shobhit Pal, ठीक है, S H O B H I T P A L, ठीक है, Shobhit Pal सर्च करिए। Shobhit Pal सर्च करने के बाद आपको मेरा चैनल आ जाएगा, ठीक है, उस चैनल पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद, ठीक है, क्लिक करने के बाद ये D, particularly DAVV student open book से रिलेटेड एक दो तीन चार पाँच, पाँच वीडियोज़ मैंने बनाई हैं। तो अगर आप ATKT PRIVATE STUDENT हैं या नहीं हैं तो भी आप इस वीडियो को समझ लीजिए, देख लीजिए, ठीक है, इसमें बहुत अच्छे से मैंने बातें करी हैं। अच्छा ठीक है, अब आते हैं कि कलेक्शन सेंटर, जो आपने बोला ना कि सर हम जमा कहाँ करेंगे, या दो ऑप्शन है आपके पास, या तो आप असाइनमेंट कहाँ जमा कर दूँ, अपना जो पर्टिकुलर कॉलेज है जहाँ से आपने फॉर्म डाला है वहाँ जमा कर दूँ, या फिर ये इस वीडियो में मैंने कुछ कलेक्शन सेंटर्स की लिस्ट बताई है, उस वीडियो को आप देखो, वहाँ से आप आइडिया ले लो कि आपके आसपास कौन सा कलेक्शन सेंटर है, वहाँ पर जाके आप जमा कर सकते हो, ठीक है। फिर आगे बढ़ते हैं, आगे क्या बातें लिखी हुई हैं हमारे लिए कि जो तीसरे पॉइंट में क्या बातें लिखी हुई कि संग्रहण केंद्र द्वारा अग्रणी महाविद्यालयों में असाइनमेंट जमा करने की अंतिम तिथि। अब ये उस पर्टिकुलर मतलब कॉलेजेस के ऊपर है, स्टूडेंट के लिए ऊपर के दो पॉइंट्स थे। बाकी ये जो बातें लिखी हुई हैं, क्या हो रहा है ये, बाकी बाकी ये जो बातें लिखी हुई हैं ये स्टूडेंट के लिए लिखी हुई थी, फर्स्ट पॉइंट और सेकंड पॉइंट। फर्स्ट पॉइंट और सेकंड पॉइंट स्टूडेंट के काम की थी। बाकी जो थर्ड पॉइंट है वो पर्टिकुलर, मतलब वो कॉलेज के लिए बोला गया कि जो कॉलेज हैं, मतलब जिस जो भी जिनको भी मतलब ये सब मिलेगा, असाइनमेंट मिलेगा, वो संग्रहण केंद्र में 12 तारीख से पहले जमा करिए, अपने कोई काम का नहीं। फोर्थ पॉइंट लिखा हुआ, अग्रणी महाविद्यालय द्वारा मूल्यांकन हेतु अग्रेषण केंद्र को में भेजने की अंतिम तिथि, मतलब वही अग्रेषण केंद्र में मूल्यांकन के लिए भेजने के लिए 15 तारीख लास्ट डेट है, ये भी अपने कोई काम का नहीं है। फिर मूल्यांकन के लिए निर्धारित समय सीमा कॉपी चेक करने के लिए जो आपकी असाइनमेंट होगी वो चेक करने के लिए 16 तारीख से 26 तारीख, ये भी अपने काम का नहीं है। सिक्स्थ पॉइंट लिखा, अग्रेषण केंद्र के प्राचार्य द्वारा मूल्यांकन पश्चात पश्चात प्राप्तांक ऑनलाइन विश्वविद्यालय के कंप्यूटर सेंटर पर भेजने की समय सीमा, ये भी कोई अपने काम का नहीं है। मतलब जो जो पर्टिकुलर कॉलेज या पर्टिकुलर महाविद्यालय होगा ना आपका, जो भी जहाँ से आपने फॉर्म डाला है वहाँ के जो प्रिंसिपल होंगे उनको 28 तारीख से पहले पहले जो कंप्यूटर सेंटर है वहाँ पे आपके मार्क्स वगैरह दे देने। मतलब कुल मिला के जो ये बाकी के जो पॉइंट्स हैं पहले और दूसरे को छोड़कर वो कॉलेजेस के काम के हैं। अपने काम के क्या बातें हैं यहाँ पे, अगर आप PRIVATE STUDENT हैं, ठीक है, non final year PRIVATE STUDENT है, मतलब अंडर ग्रेजुएशन फर्स्ट ईयर में, सेकेंड ईयर में, या अगर यूजी की बात करें तो सेकेंड सेमेस्टर में है, तो आपको 3 तारीख को आपकी जो जहाँ से भी आपने फॉर्म डाला है, जिस भी महाविद्यालय से आपने फॉर्म डाला है वहाँ से आपको मिल जाएगा, असाइनमेंट मिल जाएगा, और आप 5 दिन के अंदर उस असाइनमेंट को कंप्लीट करके कहाँ जमा करना है आपको, या तो आप उस पर्टिकुलर जहाँ से आपने फॉर्म डाला उस कॉलेज में जाके जमा कर दो, या फिर उस संग्रहण केंद्र में जाके जमा कर दो। ये तो बात हो गई PRIVATE STUDENT की, ठीक है। और PRIVATE और एक नोट भी लिखा हुआ उसको भी ध्यान से देख लेते हैं। लिखा हुआ है कि डाक द्वारा अग्रणी कॉलेज के पते पर परीक्षार्थी द्वारा असाइनमेंट भेजने की अंतिम तिथि है 12/9/2020। मतलब अगर आप जो वो वीडियो आप मैंने बताया ना कलेक्शन सेंटर वाला वीडियो, उसमें अगर कलेक्शन सेंटर आपके आसपास नहीं है या फिर आप नहीं भेज पा रहे हैं, ठीक है, या फिर आप मतलब किसी भी कारण से नहीं भेज पा रहे हैं, तो आप डाक सुविधा से भी अपना जो असाइनमेंट है वो भेज सकते हैं। लेकिन ध्यान रखिए कि 12 सितंबर से पहले पहले वो पहुँच जाना चाहिए। कहाँ पर आपका जो आपकी जो असाइनमेंट का, आपका जो असाइनमेंट है वो कहाँ पहुँच जाना चाहिए, ठीक है। यहाँ लिखा हुआ है ना कि अग्रणी कॉलेज, मतलब जिस भी कॉलेज में आप भेजना चाहते हैं, ठीक है, जिस भी कलेक्शन सेंटर में आप भेजना चाहते हैं वहाँ पर 12 तारीख से पहले पहले आपका जो असाइनमेंट है वो चले जाना चाहिए। और अंतिम तिथि के पश्चात प्राप्त असाइनमेंट्स अस्वीकार्य होगा, ठीक है। अगर ये 12 तारीख के बाद आपका असाइनमेंट पहुंचता है डाक द्वारा तो वो अस्वीकार्य होगा, ठीक है। फिर ये सेकंड पॉइंट में क्या बातें लिखी हुई है कि परीक्षार्थी द्वारा अग्रणी महाविद्यालय का पता उसकी आधारिक वेबसाइट से पता करें। अच्छा, आप डाक से भेज रहे हो तो आपको कोई एड्रेस चाहिए होगा ना, तो पर्टिकुलर जो आपका महाविद्यालय है, जिस भी महाविद्यालय में आप भेजना चाह रहे हो, ठीक है, जो भी कलेक्शन सेंटर में आप भेजना चाह रहे हो या अपने कॉलेज में भेजना चाह रहे हो, ठीक है, तो डाक द्वारा, तो जो उसका जो एड्रेस है वो पर्टिकुलर जो कॉलेज है उसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको मिल जाएगा। फिर थर्ड पॉइंट लिखा हुआ है कि B C I, N C T I तथा एन तथा A I C T I, B B A, M B A व अन्य व्यावसायिक पाठ्यक्रम द्वारा संचालित पाठ्यक्रम, पाठ्यक्रमों की समय सारणी पृथक से घोषित की जाएगी। अब ये पॉइंट ध्यान से ध्यान से लीजिएगा। मुझे बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि sir B A, B B A, M B A students के लिए क्या अपडेट है। तो देखिए आपके लिए ये थर्ड पॉइंट में इन्होंने लिख दिया है कि अभी आपके लिए ये, ये जितनी भी चीज़ें हैं ये आपके लिए नहीं है, ठीक है। अगर एम बी ए और बी बी ए स्टूडेंट्स के लिए नहीं है, उनके लिए अलग से लिखा ना यहाँ पे, प्रथम से घोषित की जाएगी, उनके लिए अलग से गाइडलाइन निकाली जाएगी। तो आप इस चैनल के साथ जुड़े रहिए, अगर कुछ भी अपडेट आता है तो आपको जरूर मिल जाएगा बी बी ए और एम बी ए स्टूडेंट्स के लिए। अब आते हैं, ये तो बात होगी PRIVATE स्टूडेंट, ठीक है। PRIVATE स्टूडेंट अब आपको सब कुछ क्लियर हो गया, कहाँ गया PRIVATE स्टूडेंट, आपको ये थोड़ा क्लियर हो गया कि आपको असाइनमेंट कहाँ से मिलेंगे और आपको असाइनमेंट कहाँ पर जमा करने हैं, और तारीख आप देख लीजिएगा 3 तारीख से 9 तारीख, ठीक है। PRIVATE student non final year की, ठीक है। अच्छा, PRIVATE student final year में हो तो उनके लिए भी आगे बातें करेंगे अपन। अच्छा, अब ये एक, एक और नोटिस, नोटिफिकेशन आया था 26 अगस्त को, इसमें क्या बातें लिखी हुई है इसको भी देख लीजिए, ठीक है। ये पूरा मैं समराइज है, मतलब आपको इस वीडियो को देखने के बाद और कुछ देखने की जरूरत नहीं है अगर आप PRIVATE ATKT के स्टूडेंट हैं तो, ठीक है, ओके, PRIVATE या ATKT के स्टूडेंट हैं तो, ठीक है। अब इसमें जो 26 अगस्त को जो गाइडलाइन आई थी उसमें क्या बातें लिखी उस पर आ जाते हैं। तो उसमें लिखा हुआ है, देखो वीडियो थोड़ी लंबी जरूर हो जाएगी, लेकिन इस वीडियो को देखने के बाद आपका सारा डाउट्स क्लियर हो जाएगा। अगर कुछ भी तो भी अगर कुछ भी डाउट रहता है तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं, ठीक है। और अच्छा, इसमें क्या लिखा हुआ है कि स्वाध्यायी परीक्षार्थियों के प्रायोगिक अंक के संबंध में उन महाविद्यालय द्वारा कार्रवाई की जाए जहां उनके द्वारा परीक्षा आवेदन पत्र जमा किए गए हैं। इसके लिए स्वाध्यायी विद्यार्थियों को प्रैक्टिकल हेतु टॉपिक देकर प्रैक्टिकल फाइनल ज-, फाइल जमा कराई जाए एवं उसके प्राप्तांकों को 100% गुणात्मक किया जाए। ये बातें किसके लिए लिखी हुई है? देखो ये जो है ना, ये बातें लिखी हुई हैं, यहाँ लिखा हुआ है कि स्नातक एवं स्नातकोत्तर की आंतरिक मूल्यांकन एवं प्रायोगिक परीक्षा के संबंध में सभी संबंध महाविद्यालय निम्नानुसार कार्रवाई सुनिश्चित करें। मतलब ये किसके लिए लिखा हुआ है? अगर आप अंडर ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन, ठीक है, अंडर ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन कर रहे हैं तो जो आपके प्रैक्टिकल्स है, प्रैक्टिकल्स के बारे में लिखा हुआ है, आपके प्रैक्टिकल्स जो हो रहे हैं उसके लिए आप अपनी कॉलेज पे जाके पूछिए, ठीक है। आपको वहाँ से एक टॉपिक दिया जाएगा और उस टॉपिक पर आपको अपनी प्रैक्टिकल फाइल बनानी पड़ेगी, जिससे आपको प्रैक्टिकल जो जित-, जितने आपके उस प्रैक्टिकल फाइल में नंबर आएंगे ना, वही आपके टोटल, वही इसी को मतलब 100% मान लीजिए। मतलब आपके मान लो प्रैक्टिकल फाइल, प्रैक्टिकल फाइल में 100 में से 80 नंबर आए तो वही आपके 80 नंबर हो जाए, मतलब आपके उसी मार्क्स पे आपका कोई मतलब ये वाई वाई कुछ नहीं हो रहा है। जो ये जो प्रैक्टिकल फाइल से आपको जितने मार्क्स मिलेंगे वही आपके प्रैक्टिकल के मार्क्स होंगे, ठीक है। तो अगर आप, तो मतलब एक तरीके से देखो समझो, जो अगर आप PRIVATE स्टूडेंट हो ना, ये मतलब, ये बातें जो लिखी हुई है PRIVATE STUDENTS के लिए लिखी हुई है कि ये लिखा ना स्वाध्यायी परीक्षार्थी हो, मतलब PRIVATE स्टूडेंट के लिए। तो अगर PRIVATE स्टूडेंट अगर अंडर ग्रेजुएशन में फाइनल, फाइनल, ये अंडर ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन में है PRIVATE स्टूडेंट, तो उनके जो प्रैक्टिकल मार्क्स होंगे ना वो वो भी मतलब उनकी प्रैक्टिकल्स भी हो रहे हैं, साथ में असाइनमेंट बेस्ड एग्जाम भी हो रही है, मतलब दोनों का जोड़ रहे हैं, प्रैक्टिकल और असाइनमेंट का, इन्होंने ऐसा बोला है। फिर सेकंड पॉइंट में क्या बातें लिखी है, थोड़ी इससे और क्लियरिटी आई है अपने को। सेकंड में लिखा हुआ है, इसके साथ ही स्नातक प्रथम द्वितीय तृतीय वर्ष के नियमित पूरक प्राप्त एवं स्वतित स्नातक पाठ्यक्रम के द्वितीय चतुर्थ षष्ठम अष्टम और दशम सेमेस्टर, मतलब किन किन की बातें करी है, देखो स्नातक में मतलब under graduation first year second year third year regular student हैं, ठीक है, या फिर आप, आपको पूरक प्राप्त सप्लीमेंट्री स्टूडेंट हैं, ठीक है। और अगर आप पोस्ट ग्रेजुएशन की बात करें तो पोस्ट ग्रेजुएशन में आप second fourth sixth eighth tenth semester के स्टूडेंट हैं, मतलब सभी एक तरीके से सभी PRIVATE STUDENTS की बात हो गई इसमें। तो तथा स्नातकोत्तर द्वितीय चतुर्थ सेमेस्टर, ठीक है, अगर पोस्ट ग्रेजुएशन कर रहे हैं तो सेकंड और फोर्थ सेमेस्टर, मतलब सभी स्टूडेंट, सभी सारे स्टूडेंट, नियमित PRIVATE सभी स्टूडेंट्स के लिए बात लिखी हुई है, तो आप ध्यान से देख लीजिए कि जिन पाठ्यक्रमों में छात्रों के आंतरिक मूल्यांकन या प्रायोगिक परीक्षा शेष हैं, महाविद्यालय उनको अपने स्तर पर अतिरिक्त अवसर देकर होम असाइनमेंट प्राप्त कर प्रैक्टिकल हेतु एक टॉपिक देकर फाइनल जमा, फाइनल जमा कराकर, फाइल जमा कराकर उसके आधार पर प्राप्त अंक निर्धारित समय विधि में विश्वविद्यालय को भेजना सुनिश्चित करें। मतलब ये कॉलेजेस के लिए, जो आपका पर्टिकुलर कॉलेज है उसके लिए ऑर्डर लिखा है, उसके लिए ऑर्डर दिया गया है कि आप उनकी जो, आ, जो प्रैक्टिकल एग्जाम है, ठीक है, अगर प्रैक्टिकल एग्जाम नहीं हो पाई है या शेष रह गई हैं, या फिर जो उनका इंटरनल मार्क्स वगैरह हैं, ठीक है, अगर आप इंटरनल मार्क्स वगैरह तो होंगे उनके पास, तो उससे वो आपके मार्क्स दे देंगे आपको। लेकिन अगर प्रैक्टिकल एग्जाम्स की बात करें तो आपकी प्रैक्टिकल एग्जाम के लिए उन्होंने बोला है, सभी स्टूडेंट्स के लिए बोला है, ठीक है। अब तो यहाँ पे क्लियर हो गया ना, सभी स्टूडेंट्स के लिए बोला है कि आपकी जो प्रैक्टिकल एग्जाम होगी ना, वो उसको एक टॉपिक देकर, उस पर एक टॉपिक देकर आपकी, आपको एक फाइल जमा करनी पड़ेगी और उसी से आपको पूरे मार्क्स मिलेंगे, आपके प्रैक्टिकल के मार्क्स। तो ये जो बातें लिखी है सेकंड पॉइंट, ठीक है, सभी स्टूडेंट्स के लिए लिखी हुई है, ठीक है। अगर आप under graduation first year second year third year, post graduation में second semester fourth semester, regular, regular student हो या फिर PRIVATE STUDENT हो, आपको अपनी प्रैक्टिकल फाइल जमा करनी है। इसकी थोड़े, इससे आप थोड़ा और डिटेल लेना चाहते हैं तो अपने पर्टिकुलर कॉलेजेस को कांटेक्ट करिए कि सर क्या क्या है, क्या क्या टॉपिक है, क्या मुझे थोड़ा क्लियर कर दीजिए, लेकिन आपकी प्रैक्टिकल एग्जाम भी होगी। इसके बाद ये हो गई बात किसकी, हमने, हमने किस किस की बात कर ली। एक तो हमने अभी PRIVATE STUDENT को पूरा क्लियर कर दिया कि हाँ आपकी कैसे एग्जाम हो रही है, ठीक है, आपकी असाइनमेंट बेस्ड एग्जाम हो रही है अगर आप non final year private student है तो। और यहाँ पर दोनों बात लिखी, अगर PRIVATE रेगुलर दोनों स्टूडेंट आपकी प्रैक्टिकल एग्जाम कैसे हो रही है तो आपको एक टॉपिक दिया जाएगा, उसको फाइल जमा करनी है आपको और अपने पर्टिकुलर कॉलेज में जमा करनी है, उस हिसाब से आपको प्रैक्टिकल के मार्क्स मिलेंगे, ठीक है। ये चीज़ इतनी क्लियर हुई। अब आगे बढ़ते हैं, अब आगे कर लेते हैं। ये बात हो गई PRIVATE STUDENT की और थोड़ी सी हमने बात कर ली सभी स्टूडेंट के बारे में। अब, अब, अब वीडियो स्टार्ट, वीडियो का एक और पार्ट स्टार्ट करते हैं जिसमें हम बात करेंगे ATKT स्टूडेंट्स की, ठीक है। तो देखो ATKT स्टूडेंट्स के लिए मुझे कितना मटेरियल मिल पाया उतनी मैं आपको इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ। तो देखिए सबसे पहले क्या है कि एक ये जो नोटिस आया था, ठीक है, ये आया था 26 तारीख को आया था हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट की तरफ से। उसमें क्या बातें लिखी हुई थी उसको देख लेते हैं। तो उसमें लिखा हुआ था कि स्नातक, स्नातकोत्तर स्तर पर पूर्व वर्षों में एक्स ATKT परीक्षार्थी हैं तो उसकी परीक्षा भी असाइनमेंट के माध्यम से संपन्न कराई जाए। मतलब एक्स या ATKT स्टूडेंट या बैक स्टूडेंट हैं, ठीक है। एक्स का मतलब क्या हुआ कि मान लो आपने 2018 में ही अपनी पूरी जो डिग्री है वो प्राप्त कर ली थी, लेकिन क्या हो गया था आपको किसी एक सेकंड सेमेस्टर, फोर्थ सेमेस्टर या किसी सेमेस्टर में बैक लग गई थी, तो आप एक्स स्टूडेंट हो जाओगे। तो एक्स स्टूडेंट या ATKT स्टूडेंट दोनों के लिए बातें लिखी हुई हैं कि आपकी भी एग्जाम असाइनमेंट के माध्यम से होगी, ठीक है। तो आई थिंक, और किसके लिए बात करिए, सभी स्टूडेंट के लिए नहीं, स्नातक और स्नातकोत्तर, स्नातक और स्नातकोत्तर स्तर पर। मतलब अगर आप अंडर ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन के स्टूडेंट हैं, ठीक है, अंडर ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन के स्टूडेंट हैं, तो आपकी जो एग्जाम वगैरह होगी वो किसके बेसिस पर हो रही है, असाइनमेंट बेस्ड हो रही है। ये चीज़ आपको क्लियर हो गई। अब अब ATKT स्टूडेंट आपका डाउट क्लियर हुआ कि आपकी जो एग्जाम हो रही है किसके बेसिस पर हो रही है, असाइनमेंट के माध्यम पे। अब इसकी जो पूरी डिटेल है कि हाँ क्या असाइनमेंट मिलेगा, कैसा क्या है, उसके लिए आप थोड़ा सा यूनिवर्सिटी के नोटिफिकेशन का वेट करिए। लेकिन ये क्लियर कर दिया है एमपी हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट ने कि आपकी असाइनमेंट बेस्ड एग्जाम हो रही है। आगे बढ़ते हैं। इसके लिए आपके अब ये ये जो गाइडलाइन थी 26 अगस्त को आई थी और ये जो गाइडलाइन थी वो 13 अगस्त को आई थी। उसमें भी कुछ आपके लिए बातें लिखी हुई थी कि स्नातक चतुर्थ सेमेस्टर के ऐसे परीक्षार्थी जिनकी प्रथम द्वितीय, किसके लिए ATKT एक स्टूडेंट की बात लिखी हुई है कि प्रथम द्वितीय तृतीय सेमेस्टर में ATKT है, ठीक है, उनकी ATKT की परीक्षा तथा स्नातक स्तर पर एक्स परीक्षार्थियों की परीक्षा भी स्नातक अंतिम वर्ष स्नातकोत्तर चतुर्थ सेमेस्टर के साथ ही आयोजित की जाएगी। मतलब अगर आप ATKT या एक्स स्टूडेंट हैं तो आपकी भी एग्जाम हो रही है, और कैसे हो रही है वो तो आपको इस पॉइंट से क्लियर हो गया कि उनकी भी असाइनमेंट बेस्ड एग्जाम है, ठीक है। आपकी भी कैसे एग्जाम हो रही है, असाइनमेंट बेस्ड एग्जाम हो रही है, ठीक है। ये आपको क्लियर हुआ कि ATKT स्टूडेंट्स हैं उनकी असाइनमेंट बेस्ड एग्जाम हो रही है। अब आते हैं अपन फिफ्थ पॉइंट पर। वीडियो को यहीं पे थोड़ा सा समराइज कर लेते हैं जितनी भी चीज़ हमने बात करी, तो इस पॉइंट को आप ध्यान से देख लेना। इसमें PRIVATE और ATKT दोनों के लिए मैंने बात करी, पूरा समराइज कर दिया है, ठीक है। जितनी भी मैंने इस वीडियो में बातें करी, जितनी भी उनके लिए नोटिफिकेशन आई, जितनी भी उनके लिए इन्फॉर्मेशन आई, पूरी समराइज कर दी गई है। तो देखो अब इसको ध्यान से समझ समझते हैं एक एक, एक चीज़ को। सबसे पहले बात कर लेते हैं मैंने PRIVATE STUDENT की, ठीक है। PRIVATE STUDENT मान लो अगर तीन साल का कोर्स कर रहे हो आप, ठीक है, PRIVATE STUDENT हो आप, तीन साल का कोर्स कर रहे हो, जैसे बी कॉम हो गया, ठीक है, बी एस सी हो गया, बी ए हो गया, ऐसे आप PRIVATE STUDENT हो, तीन साल का कोर्स कर रहे हो और अभी नॉन final ईयर हो। नॉन final ईयर का मतलब क्या हुआ कि अंडर ग्रेजुएशन में आप अभी फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर में हो, और अगर पोस्ट ग्रेजुएशन की बात करें तो सेकंड सेमेस्टर में हो, ठीक है। तो आप नॉन final ईयर मतलब किसकी बात, पहला पॉइंट में किसकी बात कर रहा हूँ, PRIVATE STUDENT तीन साल का कोर्स कर रहे हैं और नॉन final ईयर में है। तो सबसे पहले कैटेगरी कौन सी आ जाएगी, यूजी सेकंड सेमेस्टर, मतलब अभी प्रेजेंटली आप यूजी सेकंड सेमेस्टर और थर्ड सेमेस्टर में जाओगे ना, तो यूजी सेकंड सेमेस्टर के स्टूडेंट हो, तो आपका असाइनमेंट प्लस प्रैक्टिकल होगा, ठीक है, असाइनमेंट बेस्ड एग्जाम होगा प्लस प्रैक्टिकल बेस्ड एग्जाम होगा। तो आपको मैंने बता दिया कि आपको असाइनमेंट बेस्ड एग्जाम कैसे होगा, तीन तारीख से लेकर नौ तारीख के बीच में होगा। तीन तारीख को आपको पेपर मिल जाएंगे आपकी पर्टिकुलर यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर, और नौ तारीख से पहले पहले आपको सबमिट करना पड़ेगा किसी भी कलेक्शन सेंटर में जमा कर सकते हो या जहाँ पे आपने फॉर्म भरा है उसी कॉलेज में जाके जमा कर सकते हो, ठीक है। तो आपका अगर यूजी सेकंड सेमेस्टर के स्टूडेंट है तो assignment plus practical, UG fourth semester के स्टूडेंट है तो भी assignment plus practical, PG second semester के स्टूडेंट हो तो भी असाइनमेंट प्लस प्रैक्टिकल। किसकी बात करी थी ये पहले पॉइंट में? PRIVATE STUDENTS तीन साल का कोर्स कर रहे हैं, नॉन फाइनल ईयर में पढ़ते हैं, तो उनके लिए assignment plus practical based exam हो रही है। क्लियर हुआ आपको PRIVATE STUDENTS, पूरा समराइज कर दिया मैंने। सेकंड पॉइंट पर आते हैं, इतना थोड़ा क्लियर कर लेते हैं। अब आते हैं सेकंड पॉइंट पर। सेकंड पॉइंट में क्या लिखा है, PRIVATE STUDENTS तीन साल का कोर्स कर रहे हैं और फाइनल ईयर में है, तो उनके लिए तो बहुत पहले ही नोटिफिकेशन आ चुका था कि यूजी सिक्स सेमेस्टर में आप हैं तो आपकी open book exam होगी, आप पीजी फोर्थ सेमेस्टर में हैं तो भी आपकी open book exam होगी, ठीक है। पचास परसेंट वेटेज आपका open book exam का रहेगा और बाकी जो पचास परसेंट जो आपको मार्क्स मिलेंगे वो आपके पिछले परफॉर्मेंस पे मिलेंगे। तो PRIVATE STUDENT final year, ये चीज़ आपको क्लियर हुई कि आपकी तो open book exam हो रही है, ठीक है। अब आगे आते हैं, आगे क्या लिखा हुआ है कि ATKT backs ex third year final year, ठीक है। मतलब अगर आप ATKT backs, ATKT BACK आई है आपको, ठीक है, और अभी आप फाइनल ईयर में हैं या फिर आप एक्स स्टूडेंट हैं और आप, अ, फाइनल ईयर पास आउट कर चुके हैं, ठीक है, या अभी, या तो आप अभी फाइनल ईयर में हैं और आपको पिछले समय में ATKT BACK आई थी, ठीक है, या फिर आप एक्स स्टूडेंट है, पास आउट कर चुके हैं, तो आपके लिए क्या है? तो आपके लिए देखिए, आप अगर यूजी सिक्स सेमेस्टर में हैं तो आपको असाइनमेंट बेस्ड एग्जाम हो रही है आपकी, ठीक है, आप असाइनमेंट दीजिए, आपकी बैक क्लियर हो जाएगी। पीजी फोर्थ सेमेस्टर की बात करें तो वो भी असाइनमेंट बेस्ड है, और अगर एक्स स्टूडेंट की बात करें तो उनके लिए भी असाइनमेंट है। ये चीज़ आपको क्लियर हुई कि ATKT बैक्स, अ, और एक्स स्टूडेंट अगर तीन साल का कोर्स कर रहे हैं, फाइनल ईयर में है या फाइनल ईयर पास आउट कर चुके हैं, तो उनके लिए असाइनमेंट बेस्ड एग्जाम हो रही है। अपनी बैक कैसे क्लियर करें? असाइनमेंट बेस्ड के हिसाब से। और ये इन्फॉर्मेशन कहाँ लिखी हुई थी आपको बताई थी ना मैंने यहाँ पे, ये देखो ये इन्फॉर्मेशन यहाँ लिखी हुई थी कि, अ, स्नातक, स्नातकोत्तर स्तर पर पूर्व वर्षों में एक्स ATKT परीक्षार्थी हैं तो उसकी परीक्षा भी असाइनमेंट के माध्यम से संपन्न कराई जाए, ठीक। अब एक और डाउट आ जाता है कि सर ATKT BACK E X third year non final year में, मतलब हम अभी अंडर ग्रेजुएशन सेकंड सेमेस्टर या फोर्थ सेमेस्टर या पोस्ट ग्रेजुएशन सेकंड सेमेस्टर में और हमको पिछले समय में बैक आई, तो उनके लिए क्या है? तो भाई उनके लिए यार देखो अभी मेरे पास पक्की इन्फॉर्मेशन नहीं है, ठीक है, जब तक से मेरे पास कोई बिल्कुल, अ, बिल्कुल ठोस, बिल्कुल मतलब कोई ऑफिशियल गाइडलाइन नहीं आ जाती, मैं आपको ये इन्फॉर्मेशन मतलब ऐसे नहीं बता सकता। लेकिन इतना कह सकता हूँ कि देखो दो चीज़ें हो सकती हैं आपके साथ, या तो आपकी भी असाइनमेंट बेस्ड एग्जाम होगी, ठीक है, ये चीज़ हो सकती है, अब दोनों के लिए प्रिपेयर रहिए, बेसिक नोटिफिकेशन आ जाएगा वो आपको मैं बता दूंगा, वो कोई बड़ी चीज़ नहीं है। लेकिन आपके लिए दो ही चीज़ें हो सकती हैं, या तो आपकी असाइनमेंट बेस्ड एग्जाम होगी जैसे, अ, फाइनल ईयर स्टूडेंट की हो रही है, या फिर आपकी बैक अभी शिफ्ट की, कर दी जाएगी, क्योंकि अभी इनका जो मेन फोकस है एमपी गवर्नमेंट का वो फाइनल ईयर स्टूडेंट्स पे, तो या तो आपकी बैक शिफ्ट कर दी जाएगी, मतलब, मतलब अगर यूजी सेकंड ये, अ, से-, सेकंड सेमेस्टर में हो आपको यू, और यूजी फर्स्ट ईयर, अ, फर्स्ट सेम में आपको बैक थी, अभी आप क्या हो UG second semester, for example UG second semester में हो, आपको यूजी फर्स्ट ईयर में बैक थी, ठीक है, फर्स्ट सेमेस्टर में बैक थी आपको, तो जो आपकी फर्स्ट सेमेस्टर की बैक है वो जब थर्ड सेमेस्टर की एग्जाम होगी ना, ठीक है, या अगर आप में, अ, ऑड चलता हो, ऑड इवन चलता हो, तो फोर्थ सेमेस्टर की जो एग्ज-, अगर मान लो फॉर एग्जाम्पल ऑड इवन नहीं चलता, आपके नेक्स्ट सेमेस्टर में ही हो जाते हैं एग्जाम। तो अगर आप यूजी सेकेंड सेमेस्टर में हो, ठीक है, यूजी फर्स्ट ईयर में आपको बैक थी, तो जो आपकी एग्जाम है वो कब हो जाएगी, यूजी थर्ड, अ, सेमेस्टर के पेपर के साथ होगी। मतलब एक तरीके से बैक जो है आपकी रही की रहेगी, बस, अ, शिफ्ट हो जाएगी नेक्स्ट एग्जाम के लिए। ये दोनों चीज़ें में से कुछ हो सकता है। लेकिन अगर अभी मैं, मतलब ये मुझे कहीं इन्फॉर्मेशन नहीं मिली, जब तक से सटीक इन्फॉर्मेशन नहीं मिलता, मिल जाती ATKT backs third year non final year student के लिए, तब तक के लिए मैं आपको नहीं बता सकता। लेकिन हाँ, इतना जरूर कह सकता हूँ, इतनी इन्फॉर्मेशन आपको जरूर दे सकता हूँ कि आपके दो ही चीज़ें हो सकती हैं, या तो आपको असाइनमेंट बेस्ड एग्जाम मिलेगी या तो आ, आपकी जो है वो बैक शिफ्ट हो जाएगी। तो आपके लिए थोड़ा डिटेल्ड नोटिफिकेशन, यहाँ तक कि इन दोनों के लिए, ये तो मैंने बात कहाँ से कही थी, ये जो अपनी डीएवी ने अभी ATKT BACK स्टूडेंट के लिए कुछ नहीं लिखा है, लेकिन वो असाइनमेंट बेस्ड एग्जाम ही कराएगी। क्यों? क्योंकि जो एमपी हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट है उसकी गाइडलाइन में साफ-साफ मेंशन है कि ये लिखा ना यहाँ पे कि ATKT BACK स्टूडेंट्स की एग्जाम जो है वो असाइनमेंट के माध्यम से ही कराया जाए। तो बस आई थिंक ये आपको पूरा क्लियर हो गया होगा PRIVATE और, अ, ATKT BACK स्टूडेंट को कि हाँ कैसे क्या प्रोसीजर है, ठीक है। और, और हाँ, ये अगर आप, अ, ये पूरी वीडियोस जो मैंने DAV, particularly DAV students को के, के लिए बनाई है, उनकी हेल्प के लिए बनाई है, तो ये पांचों वीडियो आप जाकर देख सकते हो। कैसे देखोगे? सिंपली आपको गूगल पे लिखना है Shobhit Pal. Shobhit Pal लिखने के बाद, अ, आपको ये इस चैनल पर क्लिक कर देना है। इस चैनल पर जैसे ही आप क्लिक करोगे, ठीक है, ये Shobhit Pal लिखने के बाद क्या हो रहा है ये, हाँ, Shobhit Pal लिखने के बाद इधर आप क्लिक कर दो। ये इस पर क्लिक करने के बाद आपके पास ऐसा पेज खुल जाएगा और पेज खुलने के बाद आपको जो, जो आपको वीडियो लगती है, जिस वीडियो को आपको समझना है उस वीडियो पर आप क्लिक कर सकते हैं। पांच वीडियो आपके लिए बनाई है मैंने open book exam से रिलेटेड डीएवी स्टूडेंट्स के लिए, ठीक है। और इस वीडियो को तो कोई भी स्टूडेंट देख सकता है, ये जो वीडियो यूनिवर्सल वीडियो है, जरूर ये ओप-, ये मतलब सभी स्टूडेंट इसको देख सकते हैं, ठीक है। बाकी ये जो चार ऊपर की जो चार वीडियोज़ हैं वो पर्टिकुलरली डीएवी स्टूडेंट्स के लिए। तो ठीक है, वीडियो को यहीं खत्म करते हैं। साथ ही साथ अच्छा एक चीज़ और कि अगर आपके पास कुछ भी इन्फॉर्मेशन आती है तो ये मेरा पर्सनल नंबर है eight seven seven zero one three three zero nine one. इस पर आप कॉल, मतलब इस पर कॉल मत करना यार, एक काम करना, मेरे को व्हाट्सएप कर देना जो भी आपके पास इन्फॉर्मेशन आती है, ठीक है। उससे क्या होगा कि जो जितने सारे स्टूडेंट हैं, ठीक है, उनकी हेल्प हो जाएगी, ठीक है। और, अ, लगेगा आप अच्छा, अच्छा चाहते हो कि वीडियो में आपका नाम भी लूँ या आपने मुझे इन्फॉर्मेशन दी तो आपको क्रेडिट भी दूँ, तो वो भी दे दूंगा मैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन इस पर, इस नंबर पे ना यार थोड़ा ऑफिशियली इस नंबर को रखा है मैंने, तो इस पर आप डाउट वगैरह मत पूछना, बस मुझे इन्फॉर्मेशन देना। डाउट वगैरह के लिए यूट्यूब का कमेंट सेक्शन है, आप इंस्टेंट आपको मैं पाँच मिनट के अंदर या, अ, अगर ज़्यादा बिजी हूँ तो मैं आपको एक दिन के चौबीस घंटे के अंदर तो आपके सारे सवाल का जवाब मैं दे ही दूंगा, ठीक है। अगर ज़्यादा कमेंट हो जाते हैं तो यार फिर मुश्किल हो जाता है, लेकिन पूरी कोशिश करूँगा मैं कि आपके, आपको कमेंट सेक्शन में जवाब दे पाऊँ। बाकी अगर आपके पास कुछ भी इन्फॉर्मेशन आती है तो मुझे, अ, इस, अ, नंबर, इस व्हाट्सएप नंबर, ये व्हाट्सएप नंबर ही है, ठीक है, इस व्हाट्सएप नंबर पर आप मुझे मैसेज कर सकते हो, कोई दिक्कत, दिक्कत वाली बात नहीं है।
ठीक है। और लगेगा तो मैं आपका नाम, आप मुझे बता देना, आपका नाम बता देना, आपको वीडियो में नाम दे दूंगा ताकि आपको भी क्रेडिट मिले आपके इन्फॉर्मेशन के लिए, ठीक है। ऐसे करते हैं बहुत सारे, मतलब जो स्टूडेंट हैं वो मुझे इन्फॉर्मेशन, उन वही इन्फॉर्मेशन देते हैं तभी तो वीडियो बन पाती है, ठीक है। तो ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट हैं, अब वो चाहते ही नहीं कि उनका नाम लें, तो ठीक है, लेकिन अगर आप चाहते हो कि आपका नाम ले लिया तो मैं ले लूँगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। आई थिंक अब वीडियो में सारी बातें हो गई ATKT private students के लिए। नेक्स्ट वीडियो में क्या बातें होंगी वही बता देता हूँ। नेक्स्ट वीडियो में मैं लूँगा कि आप अगर आप PRIVATE STUDENT हैं या फिर आप final year स्टूडेंट हैं तो आपको कैसे आंसर लिखना है, ठीक है, उस पर बात करेंगे कि बिल्कुल एक मैं आपको सैम्पल आंसर बता दूंगा, ठीक है। क्योंकि जो क्वेश्चंस आएंगे वो बिल्कुल हलवा हलवा क्वेश्चन तो आएंगे नहीं कि सीधा आपने गूगल किया और छाप लिया। तो जो क्वेश्चन आएंगे थोड़ा रीजनिंग बेस्ड होंगे, ठीक है, केस स्टडी बेस्ड होंगे, ठीक है, जिसने थोड़ा बहुत, जिसका बुद्धि थोड़ी बहुत चलती है वो सॉल्व कर पाएगा। तो थोड़ी सी आपकी स्ट्रेटेजीज थोड़ी सी शेयर करूंगा आपके साथ, ठीक है, कि आपको कैसे आंसर लिखना चाहिए, ठीक है, कैसे बुलेट पॉइंट बनानी चाहिए, कितना डायग्राम बनाना चाहिए, पूरी बातें करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye, good bye, good bye, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।